हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग अच्छे होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए आंगनबाड़ी से जुड़ी एक और लेटेस्ट जानकारी लेकर के आई हूँ, क्योंकि सेविका बहनें हम सभी हड़ताल पे जाने वाली हैं और हड़ताल पे जाने के पूर्व आप लोग देखिए कि लगातार लेटर पे लेटर, लगातार काम पे काम हम लोगों को सौंपा जा रहा है। इस वीडियो में आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी। यह जो काम हमें व्हाट्सएप ग्रुप द्वारा सौंपा जा रहा है, क्या हमें उस काम में किस प्रकार से एक्टिविटी करना है, क्या काम को करना है या नहीं करना है, और करना है तो किस प्रकार से करना है, इसकी पूरी जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगी। तो वीडियो में बने रहना है शुरू से अंत तक, और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे अपने आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में ज़रूर शेयर करिएगा, ताकि जो भी बहनें जो है कि इस लेटर को लेकर के कंफ्यूज हो रही हैं कि हमें क्या करना है, कैसे करना है, काम करें या ना करें, उन सभी बहनों के समस्याओं का समाधान हो सके। तो चलिए हम लोग आगे बात कर लेते हैं। जैसे आप लोग देखिए कि इस लेटर का जो हेडिंग लिखा हुआ है, सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ेंगे। इसके जो प्रेषक हैं, देखिए आप लोग, इसके प्रेषक हैं प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी। ठीक है, आप लोग इस बात को एकदम ध्यान से देखिए और पढ़िए। प्रेषक हैं प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी, ठीक है, सेवा में माननीय प्रखंड प्रमुख भितहा, प्रखंड विकास पदाधिकारी भितहा, अंचल अधिकारी, प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी, प्रखंड जीविका समूह। यानी कि यह एक परियोजना अंतर्गत है। उस परियोजना में जो है कि इतने सारे पदाधिकारियों को रखा गया है, यानी कि यह जो विषय है बहुत खास है, विषय बहुत अहम है। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं इस विषय के बारे में कि विषय क्या है। आप लोग ध्यान दीजिए, विषय को पढ़िए आप लोग ध्यान से। देखिए, विषय सघन मिशन इंद्रधनुष 5.0 के लिए प्रखंड स्तरीय बैठक में भाग लेने के संबंध में, यानी कि सघन मिशन इंद्रधनुष। याद करिए बहनों, हम लोग हर साल सघन मिशन इंद्रधनुष का काम करते हैं और अपना सौ में सौ परसेंट देते हैं इस सघन मिशन इंद्रधनुष के लिए, जिसके लिए ना हमें अलग से कोई रुपए दिया जाता है, ना अलग से किसी प्रकार की मदद की जाती है, लेकिन इसे हम अपना कर्तव्य, इसे हम अपनी सेवाएं, इसे हम अपनी ड्यूटी समझ करके सौ में सौ परसेंट देते हैं। मगर सरकार इसके बावजूद भी हम पर ज़रा भी ध्यान नहीं करते। एक तो हमारा जो है कि पिछले पाँच छः महीनों से मानदेय स्थगित के कारण सभी सेविका सहायिका बहनें परेशान हैं। इस बात पर भी सरकार की कोई ध्यान नहीं है, कोई दृष्टि नहीं है और हर तरह से सेविकाओं को प्रताड़ित किया जा रहा है, हर सेविकाओं को हर तरह से टॉर्चर किया जा रहा है, काम करने के लिए बार बार जो है कि उन्हें मजबूर किया जा रहा है और उन्हें सिर्फ और सिर्फ मजदूरी दिहाड़ी भी कंप्लीट नहीं मिल पा रही है। एक जो है कि न्यूनतम वर्ग का, जो हम लोगों का न्यूनतम वर्ग का जितना होना चाहिए मानदेय, उतना भी नहीं है हम लोगों का। क्योंकि अभी आप लोग देखिए कि गांव में यदि एक मजदूर भी मजदूरी करता है, प्रत्येक दिन की दिहाड़ी उसका तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये है और हमें जो है पूरा दो सौ रुपये भी नहीं मिलता है। एक दिन काम करने के पूरे दो सौ रुपये भी हम लोगों को नहीं मिलते हैं।
तो चलिए, ये तो हो गया बात और मुद्दा, हम लोग आगे पढ़ लेते हैं। महाशय, उपयुक्त विषय सूचित करना है कि दिनांक नौ दस दो हज़ार तेईस से चौदह दस दो हज़ार तेईस तक, यानी कि कुल पाँच दिनों तक जो है कि सघन मिशन इंद्रधनुष 5.0 कार्यक्रम अंतर्गत सभी गर्भवती एवं जीरो से पाँच वर्ष के बच्चों को विशेष सत्र आयोजित कर जो है टीकाकरण किया जाएगा। आप लोगों को पता है, मैंने अपने वीडियो में बता रखा है, सघन मिशन इंद्रधनुष पर पूरी टॉपिक बना के रखी है कि सघन मिशन इंद्रधनुष क्या है और उसका क्या गतिविधि होती है। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया है कि इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, वैसे ही मिशन इंद्रधनुष में सात जानलेवा बीमारियों से बचाव के जो है कि टीके दिए जाते हैं और उसी को जो है कि इस कार्यक्रम को एक भी बच्चे ना छूटे, इतने दिन एक भी गर्भवती ना छूटे, उसी को सघन मिशन इंद्रधनुष के तहत जो है कि चिन्हित करके उनका टीकाकरण किया जाता है। और इसका काम किसका रहता है? आंगनबाड़ी सेविकाओं का। हम सभी आंगनबाड़ी सेविका बहनें जो है कि इसे चिन्हित करके अपने आंगनबाड़ी केंद्रों पर संपूर्ण टीकाकरण करवाती हैं। इसे जो है कि आगे चलिए हम लोग देख लेते हैं। इस कार्यक्रम में सामाजिक उन्मुखीकरण हेतु दिनांक सत्ताईस नौ दो हज़ार तेईस को अधोहस्ताक्षरी प्रकोष्ठ में अग्रिम तैयारियों हेतु प्रखंड स्तरीय बैठक का आयोजन दोपहर दो बजे से किया गया है। अतः निवेदन है इस बैठक में ससमय उपस्थित होने की कृपा करें। यानी कि यह सत्ताईस तारीख को मेरे परियोजना में बैठक है, तो हमारे परियोजना में सत्ताईस को बैठक है, उनतीस से हम हड़ताल में हैं, तो हमें जाना है कि नहीं जाना है? तो नो डाउट नो कन्फ्यूजन, हमें हर हाल में जाना है। जो है कि उनतीस तारीख को यदि कोई काम है तो उसे हमें नहीं करना है, तीस को कोई काम है तो नहीं करना है, क्योंकि हम अनिश्चितकालीन हड़ताल पे जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन उनतीस से पहले अट्ठाईस को यदि कोई काम है, सत्ताईस को है, छब्बीस को है, तो हमें अपना हंड्रेड परसेंट उस काम में देना है और हमें करना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि नहीं अब हम हड़ताल पे जाने वाले हैं, हम कोई भी मीटिंग नहीं लेंगे सत्ताईस का, अट्ठाईस का, उनतीस का, ऐसी गलती आप लोग बिल्कुल नहीं करिएगा, क्योंकि जो नियम है वो नियम होता है। कोई भी काम हो, कोई भी हड़ताल हो, कोई भी आंदोलन हो, एक नियम के तहत किया जाता है। उम्मीद है आप लोगों को मेरे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आंगनबाड़ी के व्हाट्सएप ग्रुप में जरूर शेयर करें। Thank you. कल फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक नए और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ।